Please subscribe my channel, it's really motivate me to make more video for you. Welcome student, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि एक propeller को किस तरीके से एनालाइज करते हैं और उसका Thrust force किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम CFD analysis perform करेंगे और CFD analysis में जो हम मॉड्यूल लेंगे वो लेंगे हम Fluid फ्लो Fluent. तो आप इस पर डबल क्लिक करने के बाद आप इसे ओपन कर सकते हैं, कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हम ज्योमेट्री को इंपोर्ट कर लेंगे जो कि हमने पहले से बनाई हुई है। इसके बाद हम वापस से ज्योमेट्री पर राइट क्लिक करेंगे और एडिट करेंगे डिज़ाइनर मॉड्यूल में। देन इसके बाद आप यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे और जनरेट कर लेंगे जो आपने इंपोर्ट की है ज्योमेट्री। ये आपका propeller यहाँ पर इंपोर्ट हो गया है। आपको याद रखना है कि जो आपकी एक्सिस ऑफ रोटेशन है वो वाई एक्सिस है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि जो आपका propeller है वो वाई एक्सिस के अबाउट रोटेट करेगा। ये पूरे एनालिसिस में आपको याद रखना है कि आपकी axis of rotation Y axis है। इसके बाद हम यहाँ पर दो डोमेन क्रिएट करेंगे, एक तो हमारा रोटरी डोमेन होगा और दूसरा होगा हमारा स्टैटिक डोमेन। उसके लिए हम यहाँ पर टूल में जाएंगे। टूल में जाने के बाद आप पहले सबसे पहले आप अपनी यूनिट को सेट कर लीजिएगा। टूल में जाने से पहले आप यहाँ पर मिलीमीटर सेट कर लीजिएगा ताकि सारी डायमेंशन आपकी मिलीमीटर में आए। देन टूल में जाएंगे। टूल में जाने के बाद आप इंक्लोजर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपका बॉक्स, ये डिटेल्स आ जाएंगी। यहाँ पर जो ये बॉक्स दे रखा है इसको चेंज कर लेंगे सिलेंडर में। देन आप यहाँ पर ऑटोमेटिक पर क्लिक करेंगे, आप एक्सिस ऑफ रोटेशन चूज करेंगे जो कि हमारी वाई एक्सिस है। जैसे कि मैंने भी आपको बताया कि जो हमारा ये propeller है इसकी axis of rotation Y axis है, तो वाई पर क्लिक करेंगे। देन इसके बाद हम यहाँ पर डायमेंशन फीड करेंगे। तो जो रेडियस है वो हम यहाँ पर 10 ले लेते हैं। Then it's going to be 20 and then other one is going to be 20। आप एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद आप इस इंक्लोजर को जनरेट कर देंगे। जैसे आप जनरेट करेंगे आपका यहाँ पर इंक्लोजर बनकर तैयार हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये आपका इंक्लोजर बनकर तैयार हो गया है। इसके बाद ये हमारा रोटरी डोमेन का इंक्लोजर है, यानी कि इस इंक्लोजर के अंदर ही हमारा डोमेन रोटेट करेगा, यानी जो हमारा propeller है वो रोटेट करेगा। इसके बाद हमें एक और इंक्लोजर बनाना होगा जो कि हमारे एयर को रिप्रेजेंट करेगा, जिसके अंदर हमारी पूरी की पूरी एयर होगी। तो देन अगेन हम वापस से टूल पर क्लिक करेंगे और उसके बाद हम इंक्लोजर पर क्लिक करेंगे। ये हमारा बॉक्स टाइप होगा, आप इसकी डायमेंशन अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो डायमेंशन है ये x प्लस में लिखा हुआ है, यानी कि ये ये वाली डायमेंशन है। इस propeller से इस डायरेक्शन में जो डायमेंशन होगी, ये y प्लस लिखा है, यानी कि इस propeller से ऊपर की डायरेक्शन में जो डायमेंशन होगी। सपोज ऊपर की डायरेक्शन में जो y प्लस लिखा है इसको मैं चेंज कर देता हूँ, इसको मैं चेंज करता हूँ फॉर एग्जाम्पल 300 mm।
देन जो हमारा एक्स है इसको भी मैं चेंज कर देता हूँ, सपोज़ 100 mm। देन जो हमारा जेड है, जेड एक्सिस ये वाली है, इसको भी मैं 100 mm कर देता हूँ। देन एक्स अगेन एक्स की नेगेटिव डायरेक्शन, इसको भी मैं 100 कर देता हूँ। और ये वाई की नेगेटिव डायरेक्शन, इसको मैं थोड़ा ज़्यादा रखूँगा क्योंकि जो हमारी एयर होगी वो ऊपर से नीचे की तरफ जाएगी, तो इसको मैं थोड़ा ज़्यादा रखूँगा। ऊपर की तरफ मैंने जो रखा है वाई एक्सिस में पॉजिटिव में, तो वो हमने 300 रखा है और नीचे की डायरेक्शन में मैं इसको 500 रख दूँगा। आप अपने अकॉर्डिंग इन इस डायमेंशन को चेंज कर सकते हैं। मैं सिर्फ सिखाने के लिए आपको ये बता रहा हूँ कि किस तरीके से हम इंक्लोजर को क्रिएट करते हैं। अगेन ये जो हमारा जेड की नेगेटिव है उसको भी मैंने 100 कर दिया है। देन अगेन वापस से मैं जनरेट पर क्लिक करूंगा तो हमारा बॉक्स बनकर तैयार हो जाएगा। जैसे कि आपने यहाँ पर देखा ये बॉक्स हमारा बनकर तैयार हो गया है। आप चाहो तो इसकी डायमेंशन को और बढ़ा सकते हो। जैसे कि यहाँ पर अगर मैं इसकी डायमेंशन को और नीचे तक बढ़ाना चाहूँ तो वो भी मैं कर सकता हूँ। उसके लिए आपको अगेन वापस से इंक्लोजर 2 में जाना होगा और यहाँ पर जो डायमेंशन दी हुई है आप इसको चेंज कर सकते हो। सपोज़ मुझे वाई की नेगेटिव डायरेक्शन में और ज़्यादा इसको बढ़ाना है तो मैं इसको 700 कर दूँगा। देन अगेन जनरेट पर क्लिक करूँगा तो ये वापस से इस डायमेंशन को बढ़ा देगा। जैसे कि आपने यहाँ पर देखा ये डायमेंशन उसने वापस से बढ़ा दी है। आप चाहो तो ये जो डायमेंशन आपने 100 लिखी है आप इनको और बढ़ा सकते हो। अब ये थोड़ा ठीक लग रहा है कि हम इसको एनालाइज करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास काफ़ी सारा स्पेस है जिसमें एयर हमारी फिल हो जाएगी और उसके बाद अगर ये propeller रोटेट कर रहा होगा तो ये एयर को नीचे की डायरेक्शन में पुश करेगा। इसके बाद हमें यहाँ पर एक बुलियन क्रिएट करना होगा। हम क्रिएट में जाएंगे। क्रिएट में जाने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख जाएगा बुलियन का, यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन दिख रहा होगा ऑपरेशन, हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम इसको कर देंगे सब्सट्रैक्ट, यानी कि जो हमारा propeller है वो इस रोटरी डोमेन से अलग है। तो यहाँ पर हमारे पास दो ऑप्शन आएंगे, जो हमारा टूल है दैट इज़ ओवर propeller, तो हम यहाँ पर इसको एक्सटेंड कर लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास दो सॉलिड हैं, एक propeller है और एक दो सॉलिड हैं। एक ये propeller है, तो ये हमारा टूल है, तो यहाँ पर हम टूल पर क्लिक करेंगे और अप्लाई कर देंगे तो हमारा टूल सिलेक्ट हो गया है। अगेन हम टारगेट पर क्लिक करेंगे और हम सॉलिड पर क्लिक करेंगे जो कि हमारा ये रोटरी डोमेन है, तो हम इस पर क्लिक करेंगे, ये भी हमारा सेट हो गया है। इसके बाद आप बुलियन पर राइट क्लिक करेंगे और जनरेट कर देंगे ताकि ये दोनों जनरेट हो जाएं। अब हमारे पास जो तीन ऑब्जेक्ट थे, एक propeller था और दो सॉलिड थे, अब वो सिर्फ दो में ही कन्वर्ट हो गए हैं। एक हमारे पास ये वाला है जो कि जब क्लिक करने पर यानी रोटरी डोमेन, और एक ये हमारा स्टैटिक डोमेन। तो हम इनके नाम चेंज कर लेंगे। हम यहाँ पर क्लिक कर राइट क्लिक करेंगे और रीनेम कर लेंगे। इसको हम लिख देंगे स्टैटिक, सॉरी इसको हम लिखेंगे rotary domain, rotary domain. Then ये वाला जो होगा ये हमारा स्टैटिक डोमेन होगा, यहाँ पर लिखेंगे स्टैटिक। तो ये हमारे दोनों डोमेन क्रिएट हो गए हैं। देन अगेन हम वापस से एक और बार बुलियन क्रिएट करेंगे ताकि हम इन दोनों के बीच में डिफाइन कर सकें कि ये रोटरी डोमेन है और ये स्टैटिक डोमेन है। हम क्रिएट पर क्लिक करेंगे, बुलियन पर क्लिक करेंगे।
देन उसके बाद आप यहाँ पर टूल सिलेक्ट करेंगे, जो हमारा टूल है अब वो हमारा रोटरी डोमेन है। अगेन क्लिक कर देंगे, अप्लाई हो जाएगा। देन टारगेट जो होगा वो हमारा स्टेटिक डोमेन हो जाएगा, आप अप्लाई कर देंगे। और आपको याद रखना है कि यहाँ पर आप क्लिक करेंगे यस पर, देन अगेन राइट क्लिक करने के बाद आप जनरेट कर देंगे। तो ये हमारा रोटरी डोमेन और स्टैटिक डोमेन बनकर तैयार हो गया है। इसके बाद हम यहाँ से इसको बंद कर देंगे। बंद करने के बाद आप यहाँ पर ज्योमेट्री पर अपडेट पर क्लिक करेंगे, देन आप एडिट करेंगे मैश को। इसके बाद आप यहाँ से इसको हाइड कर देंगे। हाइड करने के बाद आपके पास सिर्फ ये डोमेन बच जाएगा। देन आप यहाँ पर इंसर्ट करेंगे साइजिंग में। साइजिंग में जाने के बाद आप ज्योमेट्री सेलेक्ट करेंगे। ये ज्योमेट्री को आप यहाँ पर कर देंगे hide the faces, hide faces. Then again ये जो नीचे वाला फेस है इस पर भी क्लिक करेंगे, इसको भी हाइड कर देंगे। देन अगेन आप इस पूरी ज्योमेट्री को बॉक्स सिलेक्शन लेकर सिलेक्ट कर लेंगे ताकि आपका सिर्फ जो propeller है अंदर वाला वही सिलेक्ट हो, इसलिए हमने हाइड कर लिए हैं सारे फेसेस। देन इसके बाद आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे, आपकी ज्योमेट्री सिलेक्ट हो गई है। डिफ़ॉल्ट मैश साइज़ को आप छोटा, थोड़ा छोटा कर सकते हैं। सपोज मैं 40 एम एम का मैश साइज़ ले रहा हूँ। उसके बाद फिर हम यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे और मैश को जनरेट कर देंगे। तो ये मैश हमारी बनकर तैयार हो गई है। इसके बाद आप राइट क्लिक करेंगे और शो ऑल हाइड फेसेस पर क्लिक कर देंगे तो आपके सारे फेसेस आ जाएंगे। देन अगेन आप यहाँ पर वापस से नॉर्मल सिलेक्शन लेकर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो और राइट क्लिक करेंगे, ये आपका हो जाएगा इनलेट। तो यहाँ पर हम क्रिएट नेम सिलेक्शन कर देंगे तो ये हमारा हो जाएगा इनलेट। इनलेट यानी कि जहाँ से ऊपर से हमारी एयर आएगी और नीचे की तरफ हमारी एयर, नीचे की तरफ हमारी एयर जो होगी वो वापस चली जाएगी। तो ये हमारा आउटलेट हो जाएगा, आउटलेट। देन आप वापस से यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे और हाइड बॉडी कर देंगे। देन अगेन आप अगेन आप वापस से बॉक्स सिलेक्शन लेने के बाद आप यहाँ पर इसको सिलेक्ट कर लेंगे तो आपका ये पूरा का पूरा propeller सिलेक्ट हो जाएगा। देन अगेन राइट क्लिक करेंगे और इसको भी हम नेम क्रिएट कर देंगे। ये हमारा propeller है, propeller ओके कर देंगे तो हमारे नेम सिलेक्शन हो गए हैं। ये हमारा propeller हो गया। अगेन हम राइट क्लिक करेंगे शो ऑल फेसेस, तो यहाँ पर हमारा इनलेट है और नीचे की तरफ हमारा आउटलेट। तो ये हमारी मैशिंग बनकर तैयार हो गई है। हमने मैश को ज़्यादा रिफाइन नहीं किया है क्योंकि जितना ज़्यादा हम मैश को रिफाइन करेंगे उतने ज़्यादा हम सोल्यूशन में टाइम लगेगा। आप जब आप एनालिसिस करेंगे तो आप प्लीज़ इस मैश को थोड़ा और रिफाइन कर लीजिएगा। देन क्लोज कर देंगे यहाँ से। क्लोज करने के बाद आप अगेन वापस से यहाँ पर अपडेट में जाएंगे, इसको यहाँ पर अपडेट कर देंगे। ओके, ये अपडेट होने के बाद यहाँ पर ग्रीन टिक आ जाएगा। देन अगेन आप सेटअप पर राइट क्लिक करके इसको एडिट कर लेंगे।
सेटअप पर क्लिक करने के बाद आपके पास ये ऑप्शन आ जाता है, आपको यहाँ पर डबल प्रिसीजन पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर पैरेलल पर क्लिक करना है। पैरेलल पर हम इसलिए क्लिक करते हैं क्योंकि अगर आपके पास नंबर ऑफ कोर्स ज़्यादा हैं, आपका जो प्रोसेसर है वो क्वाड कोर या ऑक्टा कोर या हेक्सा कोर है, तो आप यहाँ पर नंबर ऑफ कोर्स सिलेक्ट कर सकते हैं ताकि आपकी प्रोसेसिंग थोड़ा और फास्ट हो जाए। तो, तो यहाँ पर मेरे पास जो कोर्स हैं वो फोर कोर्स हैं, जो मेरा जो प्रोसेसर है दैट इज़ क्वाड कोर, तो इसलिए मैं यहाँ पर फोर सेलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद फिर मैं यहाँ पर ओके पर क्लिक करूँगा। देन हमारे पास जो Fluid का मॉड्यूल है वो ओपन हो जाएगा। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर भी हमारे पास एक एक्सिस सिस्टम होता है। ये हमारी वाई एक्सिस है, यानी कि हमारा ये हमारा जो होगा वो इनलेट होगा और नीचे की साइड में जो होगा वो हमारा आउटलेट होगा। तो ये हमारे पास एक्सिस सिस्टम यहाँ पर आ गया। ओके, इसके बाद फिर हमें यहाँ पर क्लिक करना होता है ट्रांजिएंट पर। ट्रांजिएंट पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर ग्रेविटी पर क्लिक करेंगे। ग्रेविटी पर इसलिए क्लिक करेंगे क्योंकि जो हमारा propeller है या फिर जो एयर है उस पर ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा होगा। अब ग्रेविटेशनल फोर्स जो लग रहा होगा वो वाई की नेगेटिव डायरेक्शन में लग रहा होगा। एक्सिस ऑफ रोटेशन है तो हमारा इनलेट यहाँ से है और आउटलेट नीचे की तरफ से है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा होगा। तो यहाँ पर वाई की नेगेटिव डायरेक्शन में हम ग्रेविटेशनल फोर्स लगा देंगे minus nine point eight one, that is over gravitational gravitational force. इसके बाद आप यहाँ पर मॉडल पर डबल क्लिक करने के बाद आप जाएंगे विस्कस लेमिनार पर क्लिक करेंगे, क्योंकि जो आपका फ्लो होगा वो लेमिनार नहीं होगा, it is a turbulent flow. क्योंकि यहाँ से जब हमारी एयर एंटर करेगी तो propeller की रोटेशन की वजह से हमारा जो फ्लो होगा वो टर्बुलेंट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो उसके लिए आपको क्लिक करना होता है के एप्सिलॉन मॉडल पर, क्योंकि के एप्सिलॉन जो होता है that is a turbulence model. Then आप रिलाइजेबल पर क्लिक करेंगे और स्केल वॉल फंक्शन पर क्लिक करेंगे, आपके बाद ओके कर देंगे। ओके करने के बाद आपके पास जो दूसरा ऑप्शन आता है वो होता है हमारे पास मटेरियल का। आप मटेरियल को चेंज भी कर सकते हैं आप चाहें तो, बट अभी हम चेंज नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमें सिर्फ रिएक्शन देखना है। आप चाहें तो मटेरियल को चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पर क्रिएट और एडिट का ऑप्शन है, आप इसको एडिट भी कर सकते हैं और चेंज चाहे तो चेंज भी कर सकते हैं। देन अगेन हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन है सेल जोन कंडीशन। इस पर आप डबल क्लिक करेंगे तो आपके पास दो डोमेन आ जाएंगे, rotary domain and static domain, जो कि हमने क्रिएट किया था। रोटरी डोमेन वो डोमेन है जो कि हमारे propeller के चारों तरफ बना हुआ है। जब propeller रोटेट कर रहा होगा तो उसके आसपास जो भी हमारे फोर्सेस या फिर रिएक्शंस काम कर रही होंगी वो सब कैलकुलेट करेगा। स्टैटिक डोमेन हमारा ये पूरा का पूरा डोमेन है जिसमें हमारी एयर फिल हो रखी है। तो हम इस रोटरी डोमेन पर क्लिक करने के बाद यहाँ से एडिट करेंगे। एडिट करने के बाद आपके पास एक विंडो पॉपअप हो जाएगी। इस विंडो में आप अपनी सारी बाउंड्री कंडीशंस को फीड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हमारे पास जो हमें जो कैलकुलेट करना है ये रोटरी टाइप ऑफ एक्सपेरिमेंट है, यानी कि जो हमारा propeller है वो रोटेट कर रहा होगा, इसलिए हम यहाँ पर मैश मोशन पर क्लिक करेंगे, क्योंकि जो हमारी मैश है दैट इज़ जो हमने propeller की मैश बनाई है वो रोटेट कर रही होगी। उसके बाद हम यहाँ पर वेलोसिटी एंटर करेंगे। आपके पास यहाँ पर स्पीड है, आप चाहें तो यहाँ से अपनी स्पीड वगैरह चेंज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर ये लिखा हुआ है रेडियन पर सेकंड। आप यूनिट्स में जाएंगे, यूनिट्स में जाने के बाद आपके पास यहाँ पर एंगुलर स्पीड होगी यानी एंगुलर वेलोसिटी। आप यहाँ पर आरपीएम पर क्लिक कीजिएगा और उसके बाद इसको बंद कर दीजिएगा। यहाँ पर ये चेंज हो जाएगा, ये आरपीएम आ जाएगा। अब आपको एक बात का ध्यान रखना है, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में भी आपको बताया था कि जो आपकी एक्सिस ऑफ रोटेशन है that is Y axis, but by default यहाँ पर जेड क्लिक हो रखा है, तो आपको ये चेंज करना होगा क्योंकि यहाँ पर आपको रोटेशनल एक्सिस दिखानी होगी। तो आप यहाँ पर वाई पर वन लिखेंगे और बाकी दोनों को आप ज़ीरो कर देंगे, क्योंकि जो आपकी एक्सिस ऑफ रोटेशन है दैट इज़ वाई एक्सिस। तो उसके बाद आपको यहाँ पर स्पीड फीड करनी होगी। Suppose I am rotating the propeller at six thousand R P M. Then इसके बाद आप यहाँ पर इसको ओके कर देंगे। ओके करने के बाद ये सेटिंग हो गई है। देन आप अगेन आप स्टेटिक डोमेन पर क्लिक करेंगे, एडिट करेंगे, अगेन एक विंडो पॉपअप हो जाएगी। यहाँ पर भी आप इसकी सेटिंग्स कर सकते हैं, जो कि यहाँ पर जो मटेरियल है that is air. Then again यहाँ पर भी आप वन लिखेंगे एंड देन यहाँ पर इसको ज़ीरो कर देंगे, यहाँ ओके कर देंगे। अगेन आप यहाँ पर स्टैटिक डोमेन पर क्लिक करने के बाद ऑपरेटिंग कंडीशन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास एक विंडो पॉपअप हो जाएगी जिसमें हमारी ग्रेविटेशनल फोर्स लिखा होगा। आप यहाँ स्पेसिफिक ऑपरेशन डेंसिटी पर क्लिक करेंगे, टिक करने के बाद आप ओके प्रेस कर देंगे तो ये कंडीशन भी सेट हो गई है। अगेन हमारे पास जो नेक्स्ट ऑप्शन है दैट इज बाउंड्री कंडीशन. आप इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास जो बाउंड्री कंडीशन है वो है हमारे इनलेट आउटलेट। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पर इनलेट लिखा होगा, इनलेट पर आप क्लिक करेंगे, एडिट करेंगे तो आप यहाँ से इनलेट की जो वेलोसिटी है एयर की वो आप यहाँ से डिफाइन कर सकते हैं। तो हम एयर को बहुत ही कम मेज़र करेंगे, हम कंसीडर करेंगे कि एयर जो है एक तरीके से स्टेशनरी है, इसलिए हम उसकी वेलोसिटी को बहुत ज़्यादा कम लेंगे। तो suppose I am taking the velocity zero point one, तो that is over inlet velocity of air हम क्लिक कर देंगे, यानी जो इनलेट से हमारी एयर आएगी वो हमारी 0.1 मीटर पर सेकंड की स्पीड से फ्लो कर रही होगी। इसके बाद हमें यहाँ पर और कोई डिफाइन नहीं करना है, क्योंकि अगर हम आउटलेट को डिफाइन नहीं करते तो वो बाय डिफॉल्ट उसको स्टैटिक प्रेशर पर कैलकुलेट कर देगा। इसके बाद आप रिपोर्ट डेफिनेशन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पर एक पॉपअप विंडो आ जाएगी। आप यहाँ पर न्यू पर क्लिक करेंगे, देन आप यहाँ फोर्स पर जाएंगे। फोर्स के बाद नीचे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा फोर्स, आप इस पर क्लिक करेंगे। अगर आप अगर आपको Thrust force कैलकुलेट करना है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, अगर आपको ड्रैग निकालना है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। अभी फिलहाल हम Thrust force कैलकुलेट करना चाह रहे हैं तो Thrust force पर क्लिक करेंगे तो Thrust force के लिए आप एक की एक और विंडो पॉपअप हो जाएगी। इसके बाद अगेन आपको यहाँ से एक्सिस ऑफ रोटेशन और Thrust force की डायरेक्शन चूज करनी होगी। जो हमारी एक्सिस ऑफ रोटेशन है that is Y axis, but जो Thrust force होगा वो भी इसी डायरेक्शन में लग रहा होगा, इसलिए हम यहाँ पर वन लिखेंगे और इसको हम ज़ीरो सेट कर देंगे। देन आप यहाँ पर propeller चूज़ करेंगे। propeller को चूज़ करने के बाद आप यहाँ पर इसका नेम भी चेंज कर सकते हैं, आप इसको लिख सकते हैं Thrust force देन इसके बाद आप यहाँ पर रिपोर्ट पर क्लिक करेंगे, देन प्रिंट कंसोलिडेट पर क्लिक करने के बाद आप ओके प्रेस कर देंगे तो ये आपका यहाँ पर Thrust force डिफाइन हो गया है। इसके बाद आप यहाँ से इसको क्लोज़ कर देंगे। क्लोज़ करने के बाद आप यहाँ पर कैलकुलेशन एक्टिविटी में जाएंगे। कैलकुलेशन एक्टिविटी पर डबल क्लिक करेंगे तो ये विंडो आपके सामने आ जाएगी। आप यहाँ पर क्रिएट पर क्लिक करेंगे और सॉल्यूशन डेटा एक्सपोर्ट पर क्लिक करेंगे। देन आपके पास यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा सॉल्वर का, जो कि आपको सिलेक्ट करना होगा। हम यहाँ पर जो सॉल्वर यूज़ कर रहे हैं that is CFD post processing. आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो आपके यहाँ पर जितने भी वैल्यूज़ लिखी हुई हैं आप इस पर एक बार क्लिक कीजिएगा, कंट्रोल के साथ ए प्रेस कीजिएगा, ये सारी की सारी सिलेक्ट हो जाएंगी। इसके बाद आप यहाँ से स्टेप्स को बढ़ा सकते हैं, नंबर ऑफ स्टेप्स जो कि आपको कैलकुलेट करने हैं। Suppose I am taking ten number of steps. Okay click करने के बाद आप जाएंगे इनिशियलाइजेशन में। यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा हाइब्रिड इनिशियलाइजेशन। इनिशियलाइज क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर पता चल जाएगा ये टेन नंबर ऑफ स्टेप्स के लिए कंप्लीट हुआ है, तो ये आप रीडिंग यहाँ पर देख पा रहे होंगे। और जब ten number of steps complete हो गए हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है इनिशियलाई हाइब्रिड इनिशियलाइजेशन इज डन। अगर आपके सॉल्यूशन में कोई भी प्रॉब्लम होने वाली है तो यहाँ पर आपको एरर लिखा हुआ आ जाएगा, अगर आपने कोई भी स्टेप्स गलत किया होगा तो। इसके बाद रन कैलकुलेशन पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये विंडो आ जाएगी जिसमें आपकी कैलकुलेशन की सारी सेटिंग्स होंगी। तो यहाँ पर आपका जो है टाइम स्टेप का साइज लिखा हुआ है। Suppose I am taking the time step size of zero point zero one five, ये मैं टाइम स्टेप ले रहा हूँ और नंबर ऑफ स्टेप्स मैं ले रहा हूँ हंड्रेड। और इसके बाद जो हमारी नंबर ऑफ इटरेशंस होंगी, यहाँ पर इटरेशन लिखी हुई दिख रही होंगी, मैं इटरेशन को टेन कर दे रहा हूँ, यानी कि पर नंबर ऑफ स्टेप में हमारी टेन इटरेशन होगी। मैं आप चाहो तो उसको बढ़ा भी सकते हो, बट मुझे सिर्फ आपको एक प्रोसेस दिखाना है कि किस तरीके से हम सॉल्व करते हैं, इसलिए मैं नंबर ऑफ इटरेशन को कम ही ले रहा हूँ ताकि सॉल्यूशन में टाइम कम लगे। इसके बाद आप कैलकुलेट पर क्लिक कर देंगे, वो आपका सॉल्यूशन स्टार्ट हो जाएगा सॉल्व करना। यहाँ पर आपको स्टेटस लिखा हुआ आ जाएगा, जैसे कि अभी यहाँ पर शो हो रहा है ज़ीरो परसेंट, ये बढ़ता चला जाएगा। जब ये हंड्रेड परसेंट हो जाएगा तो आपको Thrust force की वैल्यू यहाँ पर शो हो जाएगी। तो सॉल्यूशन डन होने के बाद यहाँ पर लिखा हुआ जाएगा कैलकुलेशन इज कंप्लीटेड। आप यहाँ पर ओके पर क्लिक कीजिएगा। ओके पर क्लिक करने के बाद आप जाएंगे रिपोर्ट्स पर। रिपोर्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके पास फोर्स का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर क्लिक करने के आप इस पर डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सारे के सारे ऑप्शन सिलेक्ट हो रखे होंगे। आपको यहाँ पर ज़ीरो करना है क्योंकि आपकी एक्सिस ऑफ रोटेशन जो है वो वाई एक्सिस है, यहाँ पर आप वन कर देंगे। देन आप इनको डीसिलेक्ट करने के बाद सिर्फ propeller को सिलेक्ट करना है। आप यहाँ पर प्रिंट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर प्रिंट पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको वैल्यूज चेंज होती हुई दिख जाएंगी। तो यहाँ पर ये आपकी Thrust force की वैल्यू है। तो ये है आपकी Thrust force की वैल्यू। यहाँ पर ये जो एट न्यूटन यहाँ पर लिखा हुआ है eight, that is your thrust force value. इसके बाद आप यहाँ से इसको क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद आप सॉल्यूशन पर रिजल्ट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ये ऑप्शन ओपन हो जाएगा। ओपन करने के बाद आप यहाँ पर कॉन्ट्यूर पर क्लिक करेंगे। कॉन्ट्यूर पर क्लिक कर।
ये जो यहाँ पर वायर फ्रेम हमें शो हो रहा है इंक्लोजर का, आउटर इंक्लोजर और ये जो रोटरी इंक्लोजर है, इनको भी आप हाइड कर सकते हैं। यहाँ पर वायर फ्रेम पर आप अनटिक कीजिएगा तो ये हट जाएंगे यहाँ पर और आपके सामने सिर्फ propeller के रिजल्ट शो हो जाएंगे। सपोज़ अगर आपके साथ उल्टा होता है, फॉर एग्जांपल जैसे कि यहाँ पर अभी फ़िलहाल हो रहा है कि ऊपर की साइड प्रेशर जो है वो ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू जो नीचे की साइड है प्रेशर, तो ये इस वजह से हो रहा है कि जो हमने propeller को रोटेशन दी है that is up in opposite direction, हमें इसको एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करना था but we rotate this propeller in clockwise direction. तो इसकी केस में आपको सिर्फ इतना करना है, जहां पर आपने 6000 आरपीएम फीड किया था उसके आगे अगर आप माइनस लगा दोगे तो आपकी जो रोटेशन है वो चेंज हो जाएगी। अगर वो एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा था तो वो क्लॉकवाइज हो जाएगी। तो ये था एक इंट्रोडक्शन कि किस तरीके से हम propeller को CFD analysis के थ्रू एनालाइज करते हैं, Thrust force किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं और propeller पर pressure contour को किस तरीके से देखते हैं। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thank you for watching. Thank you for watching. Please subscribe the channel for more related videos.